अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited, your journey from plot to home. इस वीडियो में आपको मैं executive district one block B के हवाले से बताऊंगा। जस्ट फॉर द रिकॉर्ड, ये ब्लॉक जो है ये वाहिद ब्लॉक है जो पार्शियली डेवलप है, यानी कि एटी से एटी फाइव परसेंट डेवलप्ड है। बाकी एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट के जितने भी ब्लॉक्स हैं तमाम के तमाम ब्लॉक्स जो है नॉन डेवलप है, सिवाय मासिवाय ब्लॉक सी के। ब्लॉक सी के कुछ पार्ट पे आ, कह लेंगे ब्राउनिंग का काम हुआ है, बाकी उसमें भी तमाम चीज़ें ब्राउनिंग का काम तो मुराद यानी कि बेसिक स्टेप जो होता है अर्थ वर्क का वो हुआ है, बाकी तमाम की तमाम चीज़ें अपनी जगह उस तरह नेग्लिजिबल हैं, उसमें कोई काम नहीं हुआ। तो इस वीडियो में आपको मैं पहले डिटेल्स एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि Executive Block B में जितनी स्ट्रीट्स हैं जो डेवलप हो चुकी हैं या अभी नॉन डेवलप्ड हैं, उन हवाले से आपको डिटेल्स बताने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले देखते हैं जी मास्टर प्लान पे कि Executive Block B में ये वाला जो एरिया है, ये मास्टर प्लान में ब्रिज के एग्जैक्टली बाद ये कहाँ पे आता है। फॉर द रिकॉर्ड ये वीडियो जो है रिकॉर्ड की गई है ट्वेंटियथ ऑफ नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, यानी कि ये आ, कल की वीडियो है। और इस वीडियो में आगे जितनी मैं वीडियोस पोस्ट करूँगा, कुछ वीडियोज़ मेरे पास एंड ऑफ अक्टूबर की पड़ी हैं और कुछ एंड ऑफ नवंबर की पड़ी हैं, तो मैं साथ साथ रिकॉर्ड के लिए बताता जाऊँगा ये कौन सी डेट की रिकॉर्डेड वीडियो है। तो अपनी स्क्रीन पे सी एस सी के मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो जिस ब्लॉक के हवाले से स्पेसिफिकली ये वीडियो है वो ये ब्लॉक है। और इस ब्लॉक में जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी कि पार्शली डेवलप्ड है, सारा ब्लॉक भी मुकम्मल डेवलप्ड नहीं है, तकरीबन एटी से एटी फाइव परसेंट ब्लॉक है जो डिलीवर्ड है, बाकी इस पर काम अभी रहता है। अगर मैं इसको गूगल और सैटेलाइट पर ले जाऊँ तो आपके सामने जो चीज़ें क्लियर नज़र आएंगी आपको वो ये है कि ये हाफ ब्लॉक है जो मुकम्मल तौर पर आप कह सकते हैं कि जिनकी स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान बन चुका है, जिनमें प्रॉपर अंदर कारपेटिंग भी हो चुकी है। और हाफ ब्लॉक नहीं, तकरीबन टेन परसेंट टू फिफ्टीन परसेंट ब्लॉक ऐसा होगा जिनमें भी काम नहीं हुआ। जैसे ये वाली स्ट्रीट्स हैं, ये स्ट्रीट का पार्शल पार्ट रहता है, हाफ पार्ट रहता है, ये स्ट्रीट का हाफ पार्ट रहता है, इस स्ट्रीट का हाफ पार्ट रहता है, इस स्ट्रीट का हाफ पार्ट रहता है। ये विलास वाली जो स्ट्रीट्स हैं ये दो स्ट्रीट्स मुकम्मल तौर पर रहती हैं। और एंड पे यहाँ पे जो इंटरनल रिंग रोड है कैपिटल स्मार्ट सिटी का, जो Executive Block, overseas central, बाकी तमाम ब्लॉक्स को कनेक्ट करेगा, वो भी हाफ तकरीबन बन गया है और हाफ है जो अभी रहता है। तो ये ओवरऑल जो Executive Block है ये एक वाहिद ब्लॉक है, ये वाहिद डिस्ट्रिक्ट, एक पूरे डिस्ट्रिक्ट में एक वाहिद ब्लॉक है Executive Block B या एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट के अंदर सेक्टर बी जो अभी डिलीवर हुआ है पार्शल। बाकी इस ब्लॉक में कोई ब्लॉक ऐसा नहीं है एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट में जो डिलीवर होगा। अगर लेट्स मैं गूगल अर्थ पे दिखाऊं तो ये ब्लॉक ई है, ब्लॉक ई, ये सॉरी ब्लॉक ई है, ब्लॉक ई मुकम्मल तौर पर अभी नॉन डेवलप्ड है, इसमें कोई काम नहीं हुआ। अगर हम ब्लॉक सी की बात करें तो ब्लॉक सी में कुछ पार्ट ब्राउनिंग वाला हुआ है, बाकी तमाम का तमाम ब्लॉक उसी तरह नॉन डेवलप्ड है। अगर हम ब्लॉक डी की तरफ आएँ तो ब्लॉक डी तो मुकम्मल ज़ाहिर सी बात है अभी रॉ लैंड है, उस पर अभी ब्राउनिंग का काम का आगाज़ भी नहीं हुआ। तो एक्सपेक्ट करते हैं कि सोसाइटी जिस तरह कमिट कर रही है कि by the end of twenty twenty two हम सरप्राइज़ देंगे और तमाम Executive Block को भी हम डिलीवर करेंगे, पोजेशनेबल बनाएंगे, तो एक्सपेक्ट करते हैं कि ये काम तब तक हो जाए। क्योंकि Executive Block में बहुत सारे मेंबर्स ऐसे हैं जो जिन्होंने सबसे पहले smart city जब स्टार्ट हुआ था इनिशियली तो ओवरसीज़ का कॉन्सेप्ट ही नहीं था। यहाँ पे सिर्फ एक ही ब्लॉक थी, जनरल ब्लॉक था जिसका नाम था, और जनरल ब्लॉक के ही मेंबर्स को बाद में Executive Block में शिफ्ट किया गया था और इसके अलावा कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं था। फिर लेटेस्ट स्टेज पे 2018 में आके एग्जैक्ट Overseas Block स्टार्ट हुआ। फिर Overseas Block की अगर बात करें तो Overseas Block को पहले तकरीबन, अगर ये ओवरसीज़ ईस्ट है तो इसके आउट ऑफ थर्टीन सेक्टर तकरीबन टेन सेक्टर्स ऐसे हैं जो अभी इस वक्त पोजीशन की फेस पोजीशन की फेस में है। अगर आप कोई बंदा इस टाइम जहाँ प्लॉट ले रखा है वो यहाँ पे पोजीशन अप्लाई करें। इनफैक्ट ये आपको सारा स्ट्रीट्स, ये मेन बुलेवर्ड आर वन है, ये एक्सेस रोड वन का एक्सेस है, और बाकी मतलब बहुत ज़्यादा इसमें डेवलपमेंट हुई है as compare to executive block के। लेकिन जहाँ तक Executive Block का ताल्लुक है तो Executive Block अभी तक तो इग्नोर्ड है। अभी फ्यूचर में एक्सपेक्ट करते हैं कि by the end of 2022 कि इस डिस्ट्रिक्ट में डेवलपमेंट हो और यहाँ पे जिन मेम्बरान ने प्लॉट ले रखे हैं उनको पोजेशन हैंड ओवर किया जाए। Again back to real time footage, इस वक्त अपनी स्क्रीन पे जो Executive Block B है उसका स्ट्रीट का लेआउट प्लान देख सकते हैं। Executive Block के अंदर जो स्ट्रीट डेवलप्ड हैं जिनमें street one, street two, street three, आगे फिर जो पार्क के सामने street six, street seven, street street five, six, seven उनका आ जाता है। और अगर हम बात करें Executive Block के लेन्स की तो लेन वन, टू, थ्री, फोर हैं जो ऑलरेडी डेवलप हो चुकी हैं। Executive Block में अगर प्रोमिनेंसी की बात करें, Executive Block में कौन सी प्रोमिनेंट चीज़ है जो Executive Block B में अभी डिलीवर हो चुकी है ऑलमोस्ट, वो है कि Executive Block में ओवरहेड वाटर टैंक है तकरीबन जो फिनिशिंग फेज़ में है, जो मेरे ख्याल है कि महीने डेढ़ महीने के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। Executive Block के अंदर जो दूसरी प्रोमिनेंट चीज़ है वो Executive Block में बनने वाले पाँच मरला के विलास। Executive Block में जो पाँच मरला के विलास बन रहे हैं, सोसाइटी ने अनाउंस किया था कि by the end of twenty twenty two हम Executive Block में भी कुछ ब्लॉक्स का पोजेशन हैंड ओवर कर देंगे, बट फरवरी 2022 में जो विलास की बैलेटिंग होगी तो मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि Executive Block के अंदर ये जो पाँच मरला के विलास हैं इनका पोजेशन भी हैंड ओवर हो जाए, इनकी बैलेटिंग भी हो जाएगी और इनके मेम्बरान को भी लोकेशन अलॉट हो जाएंगी। अगर आप वीडियो में इस वक्त देख सकें तो तमाम विलास तकरीबन, तमाम नहीं खैर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट विलास ऐसे हैं जिनके ग्राउंड फर्स्ट फ्लोर पर भी तकरीबन काम एंडिंग फेज़ में चल रहा है, कुछ के लेंटर डाल गए हैं और कुछ के अभी जो है फाइनल स्टेज पे काम हो रहा है। तो एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि ये जो विलास हैं ये काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पे 84.5 लाख रुपीज़ के ऑफ़र किए गए थे और इस कॉस्ट में अगर देखा जाए तो आज की डेट में सिर्फ ये कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आती है। तो जिन मेम्बरान ने भी ऑलरेडी विलास बाय किए हुए हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी इन्वेस्टमेंट फ्यूचर में smart city में साबित होगी, क्योंकि जिस रेट पर आजकल चीज़ें चल रही हैं तो अगर आप कंस्ट्रक्शन ही करते हैं सिर्फ पाँच मरले घर में तो आपकी अस्सी से पचासी लाख रुपए कॉस्ट आ जाती है, जिस कॉस्ट में आपको ये विलास ऑफर किए जा रहे हैं। और इसका जो करंट रेट है that is ninety seven lakh rupees. और इन विलास की खास बात यह है कि ये विलास भी पोजेशनेबल जब हो जाएंगे तो ये कैश पे आप ईजिली 1.25 करोड़ से 1.3530 करोड़ का ईजिली ट्रेड कर सकते हैं। तो ये Executive Block में इस वक्त जो प्रोमिनेंसी है, स्ट्रीट लाइट लग चुकी हैं कुछ ब्लॉक्स में, आ, कुछ स्ट्रीट्स पे स्ट्रीट लाइट लग चुकी हैं, कुछ पे रहती हैं, विलास वाली स्ट्रीट पे भी रहती हैं।
बाकी सीवरेज काम हो चुका है। ये इस वक्त जो फुटेज देख रहे हैं आप, ये स्ट्रीट फाइव, स्ट्रीट सिक्स, स्ट्रीट सेवन की है और लेन लेन वन टू थ्री की है। और इन लेन्स पे मुकम्मल जिन इंडिविजुअल्स के भी प्लॉट हैं, अभी लेन आप वन से फोर शामिल कर लें, वो अपने प्लॉट का पोजीशन अप्लाई करके घर बना सकते हैं। So this was it from today. अगर आपको smart city बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलें। और कोई भी मालूमात चाहिए smart city के हवाले से तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W W dot Makaan solutions dot com. Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।